हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी पुए और ये हम बनाने वाले हैं आटे से। तो शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे ले लिया एक कप गेहूं का आटा। ये टेस्टी के साथ साथ काफ़ी हेल्दी भी है क्योंकि ये गेहूं के आटे से बने हैं। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करना। मैंने यहाँ पे वन बाई फोर्थ कप चीनी ऐड की है। अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी दो बड़ी चम्मच सूजी। इनको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर इसका एक थिक बैटर हमें इसका बनाना है। तो पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, धीरे धीरे हम इसमें पानी ऐड करते रहेंगे और इस तरह से इसको मिक्स करते रहना है। पुए का बैटर थोड़ा थिक होता है, इसका बैटर बिल्कुल पानी वाला नहीं होता है और अगर पानी वाला बैटर बन गया तो पुए गोल नहीं बनेंगे। तो इसलिए हमें पानी को इसमें धीरे धीरे करके ऐड करना है। तो ये देखिए हमारा पानी अब बिल्कुल परफेक्ट है। तो अभी हमें क्या करना है, इसको ढक कर रख लेना है पंद्रह मिनट के लिए, ताकि जो सूजी है और आटा है अच्छे से फूल के सेट हो जाए। पंद्रह मिनट हो चुके हैं और हमारा बैटर यहाँ पे रेडी है देखिए, और जो इसमें चीनी थी वो भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। एक बार इसको और फेंट लेंगे। तो अभी बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसमें मैं पानी ऐड नहीं कर रही हूँ। अगर आपको बैटर थोड़ा गाढ़ा लगेगा तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें ऐड कर लिया वन बाई फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें ऐड किया है हरी इलायची का पाउडर। तो ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है पुए बनाने के लिए। तो तेल मैंने गरम करने के लिए रख लिया था। तो हम मीडियम गरम तेल पे, तेल ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए, मीडियम गरम तेल होना चाहिए, उसमें हमें पुए बनाने हैं। अगर आपके पास इस टाइप की कोई स्पून वगैरह है तो आप इससे पुए बनाइए, ऐसी गोल जो चम्मच आती है तो इससे बहुत आसानी से पुए बन जाते हैं और फैलते भी नहीं है इधर उधर। तो ये देखिए इस तरह से मैं सारे पुए इसमें बना लूँगी। और फ्लेम हमको बिल्कुल रखनी है अभी लो मीडियम पे, और लो मीडियम फ्लेम में ही हम इसको पकाएंगे। कुछ ही देर में आप लोग देख सकते हैं जो ये पुए हैं फूलना शुरू हो चुके हैं। तो अभी हमें क्या करना है, इसको फ्लिप करते हुए तेल को अलट पलट करके हमको इसको दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करना है। तो इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए हमारे पुए काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं। अगर आपको बड़े साइज़ के पुए चाहिए तो आप बड़ी चम्मच का यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बहुत छोटी चम्मच का यूज़ किया है, इसलिए जो ये पुए का साइज़ है बहुत छोटा छोटा बना है।
तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है और मैं ऐसी नई नई रेसिपीज़ के साथ आते रहती हूँ। और बगल में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो ये देखिए, पुए का कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। अगर आपको थोड़ा डार्क और करना है तो आप लोग कर सकते हैं। तो मैं इतने में इसको बाहर निकालने वाली हूँ। तो ये देखिए, बिल्कुल हमारे परफेक्ट पुए बनकर रेडी है। और आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इसी तरह से हम सारे पुए को बना लेंगे। तो दोस्तों, रेसिपी कैसी लगी? अगर पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना, और चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। Thanks for watching. फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.